चलिए बच्चों, so coming down to the 18th session of financial literacy of the session 23-24, that is आज हमारा FINANCIAL LITERACY भी मेजर हो जाएगा माइनर से। We did this triangle of investment. जैसे जैसे आप ऊपर की तरफ चढ़ेंगे आपके रिटर्न्स और लिक्विडिटी बढ़ेंगे, but safety will go down. As soon as we come down we see to it कि सेफ्टी बढ़ जाता है और लिक्विडिटी एंड रिटर्न्स कम हो जाते हैं। ये स्टोरी हम MUTUAL FUNDS की मेधा वाली पूरी पढ़ चुके थे और इस स्टोरी ने हमको ये बताया था दैट अल्टीमेटली हमें क्या एडवांटेज होता है when we invest in MUTUAL FUNDS. So इसको एक बार फिर से रिवाइज करेंगे हम children. Small investment, you can invest in MUTUAL FUNDS as small as 500 rupees children and maximum up to your desire. कितना लगाना चाहते हैं पैसा, करोड़, 100 करोड़, 1000 करोड़, जितना आप चाहें। How does it spread risk? Because the investment is done in multiple asset class. Even if it is a single asset class, कहने का मतलब आप shares, debentures, real estate, gold, हर चीज में पैसा लगाते हो MUTUAL FUNDS के थ्रू। बट अगर आपने सिर्फ और सिर्फ शेयर्स पे भी लगाया है तो in that case you are not going to buy the share of one company, rather you buy the share of multiple companies children. तो इस तरह से आपका जो रिस्क है वो स्प्रेड अप हो गया। Some companies share prices may go up, you happen to gain. Some prices share, uh, some companies share price come down, you happen to suffer loss. Your money is highly secured in the sense company भाग गई तो ऑब्वियस सी बात है पैसे चले जाएँगे आपके, बट सेफ्टी एंड सिक्योरिटी कैसी है? काफी पढ़े लिखे फंड मैनेजर्स आपके पैसे को मैनेज करते हैं and people whom we interact to invest are called as fund advisors. तो आपका फंड एडवाइजर जनरली आपको गलत राय कभी नहीं देगा, कभी नहीं देगा गलत सलाह, बिकॉज ही नोज कि अगर आपका पैसा डूबा तो आप नेक्स्ट टाइम ना खुद इन्वेस्ट करोगे और ना किसी को प्रमोट करोगे कि भाई आप MUTUAL FUND में पैसा लगाइए। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट, दोनों ही बातें, it could be long term, it could be short term and it could be children medium term. It is up to you आप मनी कैसे इन्वेस्ट करना चाहते हैं। Liquidity within 72 hours children आपका पैसा वापस आ जाएगा। मतलब ये नहीं कि रिटर्न के साथ ही वापस आएगा, हो सकता है थोड़ा नीचे चला जाए, थोड़ा बढ़ जाए, हो सकता है मार्केट अप डाउन हुआ, ऐसा माहौल था जब आपने पैसा लगाया था मार्केट ऊपर थी, जब आपने 2 महीने, 3 महीने, 2 साल, 4 साल बाद पैसा निकालना, थोड़ा सा मार्केट डाउन हो गया, तो हो सकता है जितना पैसा लगाया था उतना ही मिले या उससे कम भी मिल सकता है। But it is generally observe कि अगर आपने 2 4 5 साल MUTUAL FUND में ठीक ठाक इन्वेस्ट कर लिया, अराउंड 10 टू 12% के रिटर्न्स आपको मिल जाते हैं। यहां तक किसी की कोई क्वेरी है तो मोस्ट वेलकम टू आस्क।
So SEBI the saviour. Now यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस हैं, why Medha is curious, why people are curious about Medha, what will happen if Medha does any of the following things. ध्यान से सुनिएगा बच्चों। First, buy shares of a company belonging to one of her relatives. She knows that it is not in the interest of investors, but it is in her self-interest. तो बच्चों मैं आपको यहाँ पे एक बात क्लियर कर दूं, अगर आप किसी कंपनी के फंड मैनेजर बनते हो, फंड एडवाइजर तो एजेंट होता है, जैसे इंश्योरेंस एजेंट होता है, टिकटिंग एजेंट होता है आईआरसीटीसी का, ट्रेन टिकट का, रेलवे टिकट का, तो फंड एडवाइजर का यही काम होता है। If Medha is a fund manager children, इन्हें एक अंडरटेकिंग देनी पड़ेगी कि ये अपनी रिलेटिव्स की किसी भी कंपनी के शेयर्स में आपका पैसा नहीं लगवाएंगी। सर अगर ऐसा ये करती हैं तो इनके ऊपर SEBI बैन क्रिएट कर देगा, इनको पेनलाइज किया जाएगा। अगर इन्होंने कुछ एक्स वाई जेड प्रॉफिट कमाया तो प्रॉफिट का 25 टाइम्स, ये रूल है SEBI का, और so called 25,000 crore rupees whichever is more. ये एक मैंने आपको एग्जाम्पल दे दिया, बट प्रॉफिट का 25 टाइम्स तो इट इज लिस्टेड देयर, या आपने जितना कमाया, ये मेरा एग्जाम्पल था कि 25,000 करोड़ आपने कमाया, दोनों में से जो ज्यादा होगा। अब देखिए इसमें क्वेश्चन ये उठता है, सर आप एक तरफ कह रहे हैं दोनों में जो ज्यादा होगा तो प्रॉफिट ही होगा ना जो हमने कमाया होगा, ऑब्वियस सी बात है। नहीं बच्चों, कंपनी का प्रॉफिट नहीं, मेधा का प्रॉफिट नहीं, आपको जितना नुकसान हुआ उसका 25 गुना, या मेधा ने जितना कमाया, दोनों में से जो ज्यादा होगा वो देना पड़ेगा एज अ पेनल्टी। और SEBI इनके ऊपर कम से कम सो कॉल्ड 3 साल और मैक्सिमम 10 साल का बैन लगाएगा कि मेधा फिर से ऐसी हरकतें नहीं कर सकती। तो अगर इन्होंने किसी अपने रिश्तेदार की कंपनी में आपका पैसा लगवा दिया और आपको जो प्रॉफिट कहीं और हो सकता था अगर आप पैसा लगाते और वो पैसा चला गया, तो मेधा को पर्सनली इसको बेयर करना पड़ेगा, जेल भी हो जाती है इस केस में। Does not pass on the benefit of appreciation in the values to the shares of investors. Medha ऐसा कर ही नहीं सकती। क्यों नहीं कर सकती sir? Because money will not be kept in cash by Medha at her house. पैसा कहां पे रहेगा बच्चों? Answer children, money will be kept where? Am I not audible?
Bank account.
Simple as that. Money will be kept in bank account. Medha को जब भी पैसे निकालने होंगे, जिस MUTUAL FUND कंपनी की ये फंड एडवाइजर या सॉरी फंड मैनेजर है, उससे पूछ के निकालना पड़ेगा। मेधा के पास साइनिंग अथॉरिटी जरूर होगी चेक पे साइन करने की, but again signing authority simple singly नहीं होती है, इट इज को अथॉरिटी।
सर मान लीजिए दोनों लोग फ्रॉड कर जाए तो अब वो अलग बात है, बट जनरली ऐसा होता नहीं है, क्योंकि यार तीन तीन महीने पे इनको अपना फाइनेंशियल डेटा SEBI के साथ शेयर करना पड़ता है। जब भी ये पैसा और लेंगे पब्लिक से, MUTUAL FUND में और इन्वेस्टमेंट आएगा, इनको सारी बातें SEBI को रेगुलर बेसिस पे बतानी पड़ेंगी। तो कुछ काम हम खुद से नहीं कर सकते कि भाई हमारा नुकसान हो जाए, nothing like that. Third, does not keep the investors informed about periodical position of fund. Fund value is going up, fund value is coming down. मेधा को ये चीज टाइम टू टाइम सबको इन्फॉर्म करनी पड़ेगी। अगर मेधा ये चीज इन्फॉर्म नहीं करती तो अगेन SEBI इनके ऊपर डंडा बरसाएगा और तुरंत इस फंड मैनेजर को यहाँ से हटा के जेल में डालेंगे और इस फंड को किसी दूसरे फंड हाउस के अंडर में रेगुलेट करवाएँगे। तो ऐसा कभी हो ही नहीं सकता कि इन्वेस्टर्स को हम इन्फॉर्म ना करें। Every month, I repeat children, every month data is given to the investor कि so and so money is invested at so and so place. मैं आपको एक एग्जांपल दिखाता हूँ इसका। तो children, this is what is called as, एक मेरे पास एग्जांपल है, कैनरा रोबेको MUTUAL FUND है, अच्छा MUTUAL FUND है। तो ये मेरे को हर महीने भेजते हैं स्टेटमेंट that कहाँ कहाँ पे इन्होंने पैसे लगाए हुए हैं। तो आपको यहाँ पे कुछ कंपनीज के नाम नजर आ रहे होंगे। They have invested my money and everybody else's money of this scheme in HDFC Bank shares, Infosys, ICICI, NTPC, Reliance, ITC. नजर आ रहा है सबको बच्चों, नजर आ रहा है?
Yes sir.
और ये इसके आगे इन सबका आईएसआईएन नंबर है। आईएसआईएन क्या होता है सर, ये भी बताता हूं आपको मैं। जैसे हर बुक का बच्चों एक आईएसबीएन नंबर होता है, international standard book number. Likewise जितने भी शेयर्स स्टॉक एक्सचेंज में बाय सेल होते हैं उनका एक नंबर होता है। जैसे आपका आधार नंबर होता है, जैसे आपके स्कूल का एनरोलमेंट नंबर होता है, जैसे आपके ड्राइविंग लाइसेंस पे भी एक नंबर होगा, या कार की रजिस्ट्रेशन प्लेट पे एक नंबर होगा। Similarly it is just like the particular allocation of an identity to the company's share, जिसे बोलते हैं international securities identification number. I repeat, international securities identification number. छोटा सा क्लास वर्क दे रहा हूं, जस्ट काउंट करके इसको बताइए बच्चों कितने आपको नजर आ रहे हैं इसमें so called alphabet and digits मिलाकर बच्चों कितने कैरेक्टर्स नजर आ रहे हैं आपको सब में बच्चों कितने कैरेक्टर्स नजर आ रहे हैं? I N E zero four zero A zero one zero three four, how many?
Twelve.
Twelve. ISIN is a twelve digit standard number, जैसे आपका आधार कार्ड भी ट्वेल्व डिजिट का नंबर होता है। It starts with I N, सब में कॉमन है बच्चों I N, isn't it?
Isn't it children? I N is common to all.
Yes sir.
तो ये जो I N है ये रिप्रेजेंट करता है इंडिया को basically. I N represents country alphabet. USA में होता तो यूएस होता, पाकिस्तान में होता तो शायद पीके होता। ये E stands for what children? Equity. I repeat, E stands for equity. सुनाई पड़ी बात? उसके बाद आपको नजर आएगा बच्चों zero four zero A zero one zero three four. Majority में बच्चों आपको ए ई डी यही सब नजर आ रहा होगा, इजंट it? देखिए पहले में ए है फिर ई है, तो ये अलॉट करने का एक प्रोसीजर होता है SEBI का, और SEBI एक्चुअली नहीं अलॉट करता, it is national numbering agency जो इसको अलॉट करती है।
Yes sir.
तो ये मैं आपको आने वाले टाइम में पढ़ाऊँगा, अभी का ये पार्ट नहीं है, अभी सिर्फ इतना पढ़ना है, जो स्टेटमेंट आती है इसको कैसे समझना है। ये देखिए बच्चों, नजर आ रहा है सब बच्चों, नजर आ रहा है?
Yes sir.
ये आपको बताने की कोशिश कर रहा है कि कैनरा रेबेको MUTUAL FUND ने बैंक्स, सबसे पहले लिखा हुआ ना बच्चों बैंक्स, इनके five lakh nine thousand six hundred sixty seven shares खरीद के रखे हुए हैं और सो कॉल्ड इनकी मार्केट वैल्यू seven thousand seven hundred seventy nine point zero five crore है और टोटल इन्होंने अपना 8.3% पैसा बैंक्स के शेयर्स पे लगाया हुआ है और ये लार्ज कैप कंपनी है। इसी तरह से एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस, टेंथ लाइन पे आते हैं children, you will find construction. मिला चिल्ड्रन, मिला construction?
Yes sir.
In front of construction it is written 80,650, अगर आप ध्यान से देखें तो। चिल्ड्रन मिला सबको?
Yes.
Yes sir.
So this means इस कैनरा रेबेको MUTUAL FUND ने 80,650 शेयर्स कंस्ट्रक्शन कंपनीज के खरीदे हैं, डीएलएफ वगैरह इस तरह से, एंड 2438.49 करोड़ इनकी मार्केट वैल्यू है और टोटल इन्होंने अपने पैसे को 2.6% कंस्ट्रक्शन कंपनीज में लगाया हुआ है। तो you can say कि अगर मैं इनको 100 रुपए दूँ तो आठ रुपए तीस पैसे बैंकिंग कंपनीज में है, छह रुपए पचास पैसे IT software and so on. यहाँ पे आपको बैंक्स दो तीन बार रिपीट भी नजर आ रहा होगा। अब आप बोलेंगे सर ये अलग अलग क्यों लिखा है बैंक, एक साथ ही जोड़ के लिखना चाहिए। अलग अलग MUTUAL FUNDS की स्कीम्स होती हैं बच्चों, जो दो चार पाँच बार में मार्केट में आती हैं, एक साथ नहीं आती सबके सब। एक स्कीम दो साल पहले आई थी, एक चार साल पहले आई, तो हो सकता है दो साल पहले वाली का पैसा इन्होंने पहले वाले बैंक में लगाया हो, आज जो पैसा लगाया वो दूसरे बैंक में लगाया एंड ऑल that. तो सबको ये बात समझ में आ रही है? चलो नजर आ रहा है सबको? देखिए IT software एक बार ऊपर भी नजर आ रहा है बच्चों, और एक बार मैं स्क्रीन को स्क्रॉल अप कर रहा हूं, फिर से आपको IT software एक जगह नजर आएगा। दो बार नजर आया IT software.
तो these are the sectors where they happen to invest. और एट लास्ट आपको नजर आएगा, एट लास्ट चिल्ड्रन आपको नजर आएगा फार्मास्यूटिकल एंड बायोटेक्नोलॉजी में, टेलीकॉम सर्विसेज में इन्होंने 55.28 करोड़ रुपीस इस समय मार्केट वैल्यू है और ये सब मिलाकर 95.63% है। अब नीचे बच्चों 3.78, 3.78, 3.78 एंड 0.5 नजर आ रहा है।
Yes sir.
ये जो 0.5 है ना, ये इनका एक्सपेंस है और 3.78 जो है ये इनके पास कैश अभी रखा हुआ है, ये इन्होंने कहीं पे भी इन्वेस्ट नहीं किया। इसको cash component of the mutual fund बोलते हैं। सो ये सारी रिपोर्टिंग, सारा डेटा इनको देना पड़ता है। ये है बच्चों RISKOMETER। अब सर ये RISKOMETER क्या होता है? जैसे मिल्क की प्योरिटी के लिए लैक्टोमीटर यूज होता है बच्चों। There after हम बात करेंगे सो कॉल्ड <clears throat> मिल्क की प्योरिटी के अलावा आपकी सो कॉल्ड ये जो कहते हैं कार की स्पीड, इसके लिए स्पीडोमीटर होता है। तो वैसे ही हर MUTUAL FUND हाउस जहाँ पे पैसा लगाता है बता देता है कि रिस्क लेवल क्या है। तो 1 2 3 4 5 6, 6 सेगमेंट्स आपको यहाँ पे नजर आ रहे हैं। ये नया RISKOMETER है, ये अभी 2 साल पहले यूज होना स्टार्ट हुआ। पहले 5 कैटेगरीज होती थी। तो अगर लो की तरफ एरो है तो समझ लीजिए इसमें रिस्क तो बिल्कुल नहीं है, बट रिटर्न भी 5-6% दे दे तो दे दे। लो टू मॉडरेट की बात करें तो लो से थोड़ा ज्यादा और मॉडरेट से थोड़ा कम रिस्क है। मॉडरेट मतलब उससे ज्यादा, मॉडरेटली हाई 50% से ज्यादा प्रोबेबिलिटी है पैसा डूबने की, हाई मतलब बहुत ज्यादा रिस्क, वेरी हाई बहुत ही ज्यादा रिस्क। तो सर पैसा ना लगाएँ क्या? अब ऐसे अगर सोचेंगे बच्चों तो घर में मम्मी दाल किस बर्तन में बनाती है, जरा ये बता दीजिए मेरे को। आंसर चलन। पल्सेस, दाल किस बर्तन में बनाई जाती है बच्चों बता दीजिए।
Pressure cooker.
Pressure cooker. तो बच्चों क्या प्रेशर कुकर के फटने का डर नहीं होता है? आंसर, डर है कि नहीं? You are travelling through car, market में हो सकता है आपको न्यूज मिलती हो भाई हाईवे पे 4 कार का एक्सीडेंट हो गया, क्या आप कार पे ट्रैवल करना छोड़ देंगे? आंसर चलो
No sir.
No. We listen every year 12 lakh बच्चा आईटी जेई के एग्जाम के लिए बैठता है, आईटी में तो 15-16 हजार बच्चे ही जाते हैं, तो क्या आपको आईटी की प्रिपरेशन ही नहीं करनी चाहिए सोचकर? आंसर
नो सर, करनी चाहिए।
बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल करनी चाहिए। अगर आपको लग रहा है भाई 65% of the people who aspire for chartered accountancy course they fail, क्या आपको चार्टर्ड अकाउंटेंसी कोर्स के लिए प्रिपेयर ही नहीं करना चाहिए। निफ्ट में सिलेक्शन दस परसेंट का नब्बे परसेंट बच्चे फेल होते हैं, क्या छोड़ दें? क्लैट में सिलेक्शन है पंद्रह परसेंट बच्चों का एटी फाइव परसेंट फेल होते हैं, सारे बच्चे छोड़ दें, ऐसा तो नहीं होता ना। तो वही चीज यहाँ पे भी है। तो ये होता है बच्चों RISKOMETER। तो आपको अगर एट अ ग्लांस देखना है कि मेरे इन्वेस्टमेंट पे कितना रिस्क है, ये हाई रिस्क है, ये लो रिस्क है, तो आप RISKOMETER से देख सकते हैं। अब स्कीम RISKOMETER में और बेंचमार्क में क्या फर्क है? भाई स्कीम RISKOMETER मेरी कार चलाने की स्किल्स, बेंचमार्क पूरे इंडियंस की कार चलाने की स्किल। सुनाई पड़ रही है बात बच्चों? सुनाई पड़ रही है?
Yes.
तो बेंचमार्क यहाँ पे लिया गया है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के सेंसेक्स को। तो सेंसेक्स में इन्वेस्ट करना भी हाई रिस्क और हमारी स्कीम में भी हाई रिस्क। बट अगर सेंसेक्स में इन्वेस्टमेंट करने पे रिस्क लो है और हमारा हाई है तो लोग हमारी स्कीम में नहीं लगाएँगे, वो सेंसेक्स के थर्टी कंपनीज के शेयर्स में पैसा लगा देंगे। तो RISKOMETER is just at a glance look कि हमारी स्कीम का बिहेवियर क्या है। सुनाई पड़ गई बच्चों बात?
Yes.
बात सुनाई पड़ गई? चलिए, तो this was the component जिससे आप एकदम अश्योर्ड रह सकते हैं कि भाई मेधा जैसे लोगों को हमेशा रिपोर्टिंग करनी पड़ती है और ये आपका पैसा लेके आसानी से नहीं भाग सकते। तो ये बातें सबको समझ में आ गई, कैसे रिपोर्टिंग करनी पड़ती है, क्या डेटा देना पड़ता है बच्चों? Any doubts on this? तो due apologies for the glitch children. ये एक स्टेटमेंट है बच्चों जो मैंने इसके पहले आपको स्टेटमेंट दिखाई थी, that was एक MUTUAL FUND हाउस जहाँ जहाँ पे इन्वेस्ट करता है वो अपने बारे में पूरी खबर दुनिया को देता है। ये पर्सनलाइज्ड स्टेटमेंट होती है। If you invest this will come to you only, if I invest it will come to me only, ये और किसी को नहीं मिलेगी। एंड अगर गलती से किसी के पास चली भी गई, no problem, it is password protected statement children. आपके पैन नंबर से ही ये खुलेगी। ऑब्वियसली बात है किसी को किसी का पैन नंबर जनरली नहीं पता होता है। ओके, तो चिल्ड्रन यहाँ पे आपको नजर आ रहा होगा it is written से Bandhan mutual fund, visible to all children, visible to all.
Yes, sir.
इस बंधन MUTUAL FUND में you must be finding कि यहाँ पे ये है MUTUAL FUND का नाम चिल्ड्रन, ये है आपका record number, nominee is registered ending with my mobile number, single holding, I S I N number, the email ID of the person, know your client, unique client code ये मेरा है children, M F S T C H zero one one four. This is the total opening balance. कितने यूनिट्स मेरे पास हैं इसके? Two three four two. Last जो परचेज हुई थी ये two thousand four hundred ninety nine rupees की हुई थी और कितनी यूनिट्स खरीदी गई थी? हंड्रेड एंड वन। तो this was the opening balance, this is purchase in particular month, this is the closing balance. नजर आ रहा है सबको?
Everybody is able to visualize this?
Yes.
Moving ahead, let's proceed further children. तो ये तो बात की बच्चों हम लोग ने व्हाट इज कॉल्ड एज एक स्कीम की। अब और ऊपर आते हैं, ये दूसरी scheme that is Canara Robeco. Visible to all children? सबको नजर आ रहा है?
Yes sir.
Again scheme name, folio number. अब ये मत पूछिएगा सर फोलियो नंबर अलग कैसे हो गया, भाई अलग अलग कंपनीज में तो मेरा रिकॉर्ड अलग अलग जगह होगा ना। Nominee registered, mobile number, email ID, KYC is there. Again 3000 का परचेज, 193 यूनिट्स। सर यहाँ ये जीरो जीरो दिखा रहा है, ये फ्रेश परचेज है और so called closing balance is this much. What it? Again ये तीसरी company children H S B C, so called same चीज है, फोलियो नंबर, नॉमिनेशन रजिस्टर्ड है, mobile number, I S I N number, email ID, KYC, unique client code. इनके यहाँ मेरा क्या है, दो हजार रुपए की परचेज, 700 यूनिट्स मेरे पास पहले थी, दिस इज ओपनिंग बैलेंस, ये करंट मंथ में परचेज किया, this is my closing balance. तो ये स्टेटमेंट आपको हर महीने की फर्स्ट वीक में आएगी। आपने दुनिया जहान के कितने भी MUTUAL FUNDS में इंडिया में पैसा लगाया हो चिल्ड्रन, ये स्टेटमेंट आपको आएगी and it is the summary of all your investments that you happen to do basically. तो ये SEBI ने राइट दिया है रजिस्ट्रार को। आई रिपीट चिल्ड्रन, किसको राइट दिया है? रजिस्ट्रार को। तो रजिस्ट्रार एक रिकॉर्ड कीपिंग एजेंसी होती है। तो अगर आपने मनी इन्वेस्ट किया और मेधा जैसे लोगों ने आपका पैसा आगे नहीं लगवाया, ये स्टेटमेंट जब आपको मंथ के स्टार्ट में मिलेगी तो you will have a clarification that your money was invested और नॉट, क्योंकि ये स्टेटमेंट रजिस्ट्रार आपको भेजेगा, उसके पास जो रिकॉर्ड होगा वो आपके पास आ जाएगा। अगर आपको लगता है आपने इन्वेस्ट किया है बट आपके फंड एडवाइजर ने आगे पैसा कंपनी को नहीं दिया, तो यहाँ पे उसका रिकॉर्ड ही नहीं होगा, फिर आप जाके उसकी मरम्मत कर सकते हैं। Understood this children? Understood this?
Yes.
चलिए, तो सबको समझ में आ गया कितना ही ज्यादा ट्रांसपेरेंट सिस्टम है चिल्ड्रन। तो सिस्टम की ट्रांसपेरेंसी समझ गए सब लोग? बच्चों सिस्टम की ट्रांसपेरेंसी समझ गए?
Yes sir.
Next, start levying exorbitant charges. Maximum मैंने आपको बताया हुआ है, अगर आपने अपना पैसा ऐसे MUTUAL FUND में लगाया बच्चों जो डिबेंचर्स में इन्वेस्ट करता है, सवा दो प्रतिशत से ज्यादा खर्च नहीं कर सकता MUTUAL FUND हाउस। और अगर आपने अपना पैसा ऐसे MUTUAL FUNDS में लगाया जो शेयर्स में इन्वेस्ट करता है, तो चिल्ड्रन ढाई परसेंट से ज्यादा अलाउड ही नहीं है खर्च करने को। Every month the statement would be given to you, जहां पे MUTUAL FUND house so called अपने खर्चे को भी लिस्ट करता है। अगर खर्चा उनका बढ़ गया तो आप कंप्लेन कर सकते हैं और आपकी कंप्लेन करने की नौबत नहीं आएगी। SEBI ऑलरेडी हर महीने हर दिन आप बोल सकते हैं, इनसे डेटा लेता रहता है कि भाई आपका Expense Ratio इससे ज्यादा तो नहीं है। समझ में आ गई बात?
तो ये बच्चों प्लीज कॉपी कर लीजिए, ये बात आपको याद रहनी चाहिए कि मैक्सिमम एक्सपेंस कितना एक फंड हाउस कर सकता है। डेट स्कीम है तो सवा दो percent of the total assets जो इन्वेस्ट हुई हैं, और अगर इक्विटी स्कीम है तो सो कॉल्ड ढाई percent of the A U M, ओम नमः शिवाय नहीं, असेट्स अंडर मैनेजमेंट। तो टोटल जितना पैसा MUTUAL FUND ने मार्केट में लगाया है उसका डेट में अगर लगाया पैसा डिबेंचर में तो सवा दो परसेंट से ज्यादा खर्च नहीं कर सकते, इक्विटी में लगाया तो ढाई परसेंट से ज्यादा खर्च नहीं कर सकते। मैं इसके ऊपर आपको एक न्यूमेरिकल सॉल्व करवाऊँगा जिससे आपको पता लग जाएगा कि एग्जैक्टली हम कितना पैसा कैलकुलेट करते हैं, कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो SEBI क्या काम करता है children? SEBI is Securities and Exchange Board of India to promote, to regulate and to register. Intermediaries को रजिस्टर करना, लाइसेंस देना, सो कॉल्ड पूरे फाइनेंशियल स्ट्रक्चर को रेगुलेट करना कि रूल्स एंड रेगुलेशन से लोग काम करें, और कंट्री में एक equity cult, equity culture develop हो, एक माहौल डेवलप हो जिससे लोग ज्यादा से ज्यादा पैसा MUTUAL FUNDS में इन्वेस्ट करेंगे। तो आप SEBI के ये तीनों ऑब्जेक्टिव जरूर लिखें children, to promote, to protect and to regulate. ये रजिस्टर जो है तो सेकेंडरी हो गया, it is actually to promote, to protect and to regulate. PPR इसको बोलता हूँ मैं, PPR, to promote, to protect and to regulate. Quickly put this. चलिए, सो चिल्ड्रन ये जो हम एक्सपेंसेस की बात कर रहे थे SEBI के accordingly this is the percentage जितना आप एक्सपेंस करेंगे। सो यहाँ पे साफ-साफ चीजें बहुत बताई गई हैं। फर्स्ट अप्रैल 2020 टोटल Expense Ratio कितना हो सकता है? इक्विटी फंड्स हैं तो सवा दो परसेंट, डेट में पहले ढाई था, इन्होंने एडिट करके इसको अब दो परसेंट कर दिया है। पहले 500 करोड़ पे सवा दो और दो, अगले 250 करोड़ पे इट इज दो और पौने दो, अगले 1250 करोड़ पे 1.75 एंड 1.5 एंड सो ऑन। अब एक एग्जांपल लेते हैं कि मान लेते हैं किसी पर्टिकुलर MUTUAL FUND में चल रहे हैं, I repeat, किसी पर्टिकुलर MUTUAL FUND में total assets are let us say 10,000 crore. How much children?
Ten thousand crore.
10,000 crore. तो एक्सपेंस कैसे कैलकुलेट होगा? जीरो से 500 करोड़ पे 2.25%, 500 से 750 करोड़ पे 2%, अगले 1250 करोड़ पे मतलब 2000 करोड़ तक खर्च करेंगे हम 1.75, और इससे ज्यादा पैसा ये लोग खर्च ही नहीं कर सकते। इसमें फंड हाउस के एम्प्लॉयज की सैलरी सब कुछ जुड़ा रहता है। अगले 3000 करोड़ पे 2 से 3 हो गया बच्चों, 5000 करोड़, इस पे डेढ़ परसेंट।
There after अगले पाँच मतलब दस हजार करोड़ रुपए खर्च करेंगे 1.25 परसेंट। तो सब लोग अपना कैलकुलेटर झटपट ओपन कर लें, कैलकुलेटर से ये कैलकुलेशन हो जाएगा। रेडी है सब लोग?
Yes.
चलिए लेट्स स्टार्ट चिल्ड्रन। तो बच्चों 500 करोड़ का जरा 2.25 परसेंट कैलकुलेट करिए and let me know the answer fast. 11.25 crore, correct? Then children 250 crore का 2% कितना आएगा? 250 करोड़ का 2%, 250 करोड़ का 2%, 5 करोड़।
Yes, sir.
11.25 मैं यहाँ पे लिखता जाता हूँ और ये आएगा 5 करोड़, ठीक है। अब बच्चों साढ़े बारह सौ करोड़ का 1.75 परसेंट, 21.875 करोड़, एट एट लिख देते हैं इसको। फिर 3000 करोड़ का डेढ़ परसेंट, तीन हजार करोड़ का 1.5 परसेंट, पैंतालीस करोड़। और 5000 करोड़ का 1.25 परसेंट, 62.5 करोड़। इतना पैसा ये म्यूचुअल फंड हाउस खर्च कर सकता है जिसके पास पब्लिक का दस हजार करोड़ मैनेज करना है चिल्ड्रन। तो 875 इस एट एट को अगर ले लें, plus forty two plus sixty two point five, hundred and forty five point six two five crore rupees. तो अगर आप एक म्यूचुअल फंड हाउस हैं और आप पब्लिक का दस हजार करोड़ रुपए मैनेज कर रहे हैं बच्चों, तो मैक्सिमम 145.625 करोड़ रुपीस आप खर्च कर सकते हैं। इससे ज्यादा पैसा अगर आपने खर्च किया, एक रुपए भी ज्यादा खर्च किया, SEBI आपके म्यूचुअल फंड स्कीम को किसी दूसरे को मैनेज करने को दे देगा। तो अगर मैं ओवरऑल की बात करूँ, ये फंड हाउस 145.625 करोड़ खर्च कर सकता है on an investment of ten thousand crore तो परसेंटेज में ये कितना बन जाएगा? The answer is one point four five six two five percent. तो SEBI ने तो सवा दो परसेंट तक की लिमिट दी है, बट उनका खर्चा देखिए कितना है। तो क्योंकि अगर फंड छोटा होगा तो खर्चे प्रोपोर्शनेटली ज्यादा होंगे। It's just like that कि अगर किसी घर में चार लोग रह रहे हैं बच्चों और किसी घर में पंद्रह लोग रह रहे हैं, ऑब्वियस सी बात है दोनों घर के एंट्री एग्जिट गेट पे अगर एक गार्ड को हमने तैनात कर दिया तो पंद्रह लोग जिस घर में रहते हैं वहां पे भी एक गार्ड की सैलरी देनी है, और जहां चार लोग रहते हैं वहां पे भी एक गार्ड की सैलरी देनी है। तो किस घर में गार्ड की salary will be a higher burden? बताइए चलो। In which house the salary payable to the guard would be a higher burden, children? Where 15 people are living or where 4 people are living?
Four people.
Simple as that भाई। यहाँ पे भी गार्ड को तनख्वाह देनी है, यहाँ पे भी देनी है, बट यहाँ पे पंद्रह लोग की सेफ्टी सिक्योरिटी करेगा, चार की करेगा। तो छोटा MUTUAL FUND अगर होगा तो एक्सपेंसेस ज्यादा होते ही होते हैं भाई। वहां पे भी एक सीईओ है और बड़ा MUTUAL FUND है, वहां पे भी एक सीईओ है, तो सीईओ की सैलरी तो दोनों जगह देनी है ना। तो छोटे MUTUAL FUND में पैसे कम है तो बर्डन ज्यादा होगा। तो ये एग्जाम्पल जल्दी से लिख लें कॉपी में अपनी। बच्चों ये बात समझ में आ गई ना क्यों छोटे फंड में ज्यादा एक्सपेंस की लिमिट SEBI ने अलाउ की है? Any problem in understanding this wording? तो अगर आपका फंड सिर्फ 500 करोड़ का है तो आप सवा ग्यारह करोड़ खर्च कर सकते हैं, बट अगर आपका फंड दस हजार करोड़ का है तो आप 145.625 करोड़ से ज्यादा खर्च नहीं कर सकते, क्योंकि छोटे फंड में हमेशा प्रोपोर्शनेट एक्सपेंस ज्यादा होगा। क्यों ज्यादा होगा, एक बार फिर एग्जांपल बताता हूं। 500 करोड़ का फंड है, एक बिल्डिंग है जहां पे इनका ऑफिस है, उसका किराया एक लाख रुपए महीना। दस हजार करोड़ का फंड है, इनका भी ऑफिस वैसे ही किसी बिल्डिंग में है, इनका किराया भी एक लाख रुपए महीना। तो किसके ऊपर रेंट का बर्डन कम है चल रहा है? स्कीम मैनेजिंग टेन थाउजेंड करोड़ और scheme managing five hundred crore.
Remaining ten thousand crore.
Simple as that, burden ten thousand crore पे कम होगा। पांच सौ करोड़ रुपए हम मैनेज कर रहे हैं, हमको भी एक लाख देना है। ये दस हजार करोड़ मैनेज कर रहे हैं, इनको भी एक लाख देना है। तो इनके ऊपर बर्डन कम है और इनके ऊपर बर्डन ज्यादा है। आर्या जी कोई query? Aditya, Aman any query? Anjali, Kushagra, Disha ji any query?
No sir.
No, sir.
No sir.
तो ये आपकी इस SEBI की पॉकेट मनी प्रोग्राम वर्कबुक में तो नहीं था, ये नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की बुक है चिल्ड्रन, इनके भी कुछ एजुकेशनल प्रोग्राम चलते हैं, उनमें आपको ये बातें मिलेंगी। तो मैं थोड़ा सा कंटेंट पॉकेट मनी प्रोग्राम से लेकर यहाँ पे और यहाँ से लेकर उसमें डालता रहता हूँ।
कॉपी कर लीजिए पूरा। तो रियलिटी में आपको नजर आता है जो बहुत बड़े फंड्स होंगे उनका खर्चा बहुत कम होता है। तो बच्चों अब यहाँ पे एक थोड़ी सी अकल लगा के जवाब दीजिए। अगर आपके सामने दो म्यूचुअल फंड स्कीम्स हैं, A fund and B fund, assets under management A fund में है सेवन थाउजेंड करोड़ और बी फंड में है ट्वेंटी थाउजेंड करोड़। आप दोनों में से किसमें अपने दो हजार रुपए लगाना चाहेंगे, इन ए फंड और इन बी फंड? चिल्ड्रन आंसर बच्चों, किसमें पैसा लगाना चाहेंगे?
तो फंड बी।
फंड बी में। क्यों फंड बी में पैसा लगाना चाहेंगे भाई?
फंड बी
क्योंकि फंड बी, क्या कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं कुशाग्र जी?
सर ज्यादा पैसा मैनेज सर क्योंकि वो ज्यादा पैसे को मैनेज कर रहा
वो ज्यादा पैसे को मैनेज कर रहे हैं, तो इससे हमको आपको क्या फर्क पड़ेगा, हमारे पास तो दो ही हजार रुपए हैं।
सर उनके पास ज़्यादा अच्छे प्रोफेशनल होंगे।
है। Yes sir.
पर मैं कह रहा हूँ कि इनके पास भी ज्यादा अच्छे प्रोफेशनल्स हैं। सोचिए सोचिए सोचिए, अरे अभी अभी बताया मैंने थोड़ी देर पहले भाई, भूल गए, शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस। सोचिए सोचिए सोचिए, दोनों के पास अच्छे प्रोफेशनल्स हैं। आंसर चलो, किस फंड में दो हजार रुपए लगाएँगे? फंड बी जो बीस हजार करोड़ के एसेट्स मैनेज कर रहा है, या फंड ए जो सात हजार करोड़ के एसेट्स मैनेज कर रहा है? अभी भी आंसर दिया, पूरे पिछले एक घंटे से हम काम ही कर रहे हैं इसके ऊपर। सोचिए सोचिए सोचिए। Tushar any answer, Siddharth Kushagra any answer, Anjali Aman Aditya Arya any answer?
उन पे एक्सपेंस का बर्डन कम है।
Simple as that. बीस हजार करोड़ जहाँ पे असेट मैनेज हो रहा है चिल्ड्रन, उनके एक्सपेंसेस कम होंगे, और सात हजार करोड़ जहाँ पे मैनेज हो रहा है उनके एक्सपेंसेस ज्यादा होंगे। समझ में आई बात? समझ में आई बात?
Yes sir.
पक्का? तो अगर आपको मैं बोलूं फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स का एक शेयर सौ रुपए का है, बेंटले जैसी गाड़ी इनका शेयर भी मान लीजिए सौ ही रुपए का है, तो इंडिया जैसी कंट्री में बच्चों किस कंपनी का शेयर खरीदा जाए? किसी fast moving consumer goods company का या बेंटले जैसी कंपनी का?
Sir F M C G.
Simple, क्योंकि भाई एफएमसीजी को खरीदने वाली इंडिया की पॉपुलेशन ज्यादा है, बेंटले को खरीदने वाली कम है, तो इसका शेयर बड़ा धीरे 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 बढ़ेगा, इसका तेजी से बढ़ेगा। Understood? Copy the example. Let's proceed further children, वापस आते हैं। तो ये है बच्चों, जैसे आपको मैंने सिखाया था स्टॉक मार्केट का ट्रैकर पढ़ना, वैसे ये म्यूचुअल फंड का ट्रैकर होता है चिल्ड्रन। म्यूचुअल फंड के ट्रैकर में कोई बहुत बड़ी चीज नहीं होती है, आपको बस एक चीज देखनी होती है, that is known as children net asset value. सुनाई पड़ा? तो नेट असेट वैल्यू कैसे कैलकुलेट होगी? तो I want everybody कि आप अपनी क्लास वर्क कॉपी अगर आपने कोई बनाई हो या इसी वर्कबुक में आपके पास जगह हो तो वहां पे आप हेडिंग डालें कैलकुलेशन ऑफ NAV. तो कैसे NAV कैलकुलेट होगी ध्यान दीजिएगा। मैं मान लीजिए एक फंड मैनेजर हूं चिल्ड्रन, और मैं so called 10 lakh rupees shares में इन्वेस्ट करूंगा, डिबेंचर्स में इन्वेस्ट करूंगा 6 लाख, गोल्ड में इन्वेस्ट करूंगा 24 लैक्स, रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करूंगा 5 लैक्स। प्लीज टेल मी क्या टोटल आएगा इन सब का। 24 plus 6 30 plus 10 40 plus 5, what is the total children?
Fifty five lakh.
45 lakhs. Mutual fund की एक यूनिट 10 रुपए की है, जिसे आप बच्चों बोल सकते हैं what is known as face value. तो 10 रुपए की अगर एक यूनिट हुई तो 45 लाख रुपए में नंबर ऑफ यूनिट्स कितनी हो गई बच्चों? आंसर चलन, कितनी यूनिट्स हो गई?
Four lakh fifty thousand.
4,50,000। ठीक है, आफ्टर एक छोटा एग्जांपल ले रहा हूं, 1 मंथ, I repeat children, after 1 month आपका ये जो शेयर्स थे ये 10 लाख से बढ़ के मार्केट में बूम बहुत ज्यादा आया, 16 लाख के हो गए। डिबेंचर्स जो थे चिल्ड्रन वो 8 लाख के हो गए। गोल्ड मार्केट थोड़ा पुअर जा रहा था तो ये घट के 22 लाख हो गया। रियल एस्टेट का मार्केट भी बहुत बढ़िया गया और ये 5 लाख से बढ़ के 8 लाख का हो गया। Please add on this children, 16 plus 8 is what?
Fifty four lakh.
16 plus 8 24, 24 plus 30 is how much children? 54 lakh.
Four lakh.
अब मान लेते हैं कि 54 लाख रुपीस में ये जो फंड मैनेजर है कह रहा है भाई कुछ खर्चा पानी भी तो हो रहा है, जरा वो भी दे दो। ठीक है, अप्रूवल हो गया, 1 लाख रुपए इन्होंने निकाल लिए अपने खर्चे पानी के लिए। तो 45 लाख रुपीस की जो वैल्यू थी चिल्ड्रन वो एक महीने बाद बढ़ के कितनी हो गई? आंसर बच्चों, 45 लाख की जो वैल्यू थी वो एक महीने बाद बढ़ के कितनी हो गई?
Fifty three lakh.
Fifty three.
53 लाख। और टोटल नंबर ऑफ यूनिट्स जो थी वो कितनी थी चिल्ड्रन? 4,50,000। तो आज इसकी वैल्यू बढ़ के बच्चों हो जाएगी 11.777।
तो पहले जो फेस वैल्यू बच्चों दस रुपए थी वो आज बढ़ के eleven rupee seven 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 हो चुकी है। इसी को बच्चों बोलते हैं net asset value. I repeat, this is called as net asset value. इसमें एक कैलकुलेशन आपको और भी अभी पढ़ाऊँगा, not to worry at all. तो ये एकदम सिंपल तरीका है NAV जानने का। तो NAV is just like the market value of a mutual fund. Sir इसको नेट असेट क्यों बोलते हैं? नेट असेट इसलिए बोलते हैं चिल्ड्रन कि वैल्यू जो बढ़ी थी वो तो बढ़ के हो गई थी 54 लाख, बट उसमें से एक्सपेंस डिडक्ट हो गया तो नेट हो गया ये, that is reduce हो गया। तो आज अगर आपने दस रुपए की एक यूनिट खरीदी, एक महीने बाद ये बढ़ के इलेवन रुपी ट्रिपल सेवन पैसे की हो गई, तो what is your profit per unit children? One rupee triple seven पैसे। तो अगर आपने मान लीजिए एक हजार यूनिट्स खरीदी थी बच्चों, I repeat एक हजार, तो आपका एक महीने में प्रॉफिट सो कॉल्ड एक हजार यूनिट पे एक रुपए सतहत्तर पैसे के हिसाब से एक हजार सात सौ सतहत्तर रुपए हो जाएगा। तो NAV शब्द का मतलब समझ में आ गया, और कैसे NAV कैलकुलेट होती है ये भी समझ गए सब लोग?
Yes sir.
पक्का? तो इस एग्जाम्पल को लिखिए, फिर थोड़ा सा और डिफिकल्ट एग्जाम्पल भी आपको दिखाता हूँ। तो आपके पापा ने एक प्रॉपर्टी खरीदी एक करोड़ की टेन इयर्स अगो, आज वो प्रॉपर्टी हो गई बच्चों छह करोड़ रुपए की। और आपके पापा ने एक एजेंट को पकड़ा, वो कह रहा है मैं टेन लाख रुपीस कमीशन लूँगा और प्रॉपर्टी बिकवा दूँगा। उसने 5.90 करोड़ रुपीस आपके पापा को दिलवा दिए। तो ये जो छह करोड़ में से दस लाख माइनस हो गया बच्चों, ये उस प्रॉपर्टी की आज की वैल्यू है, नेट असेट वैल्यू। तो पीपल अंडरस्टूड कैसे MUTUAL FUND में NAV निकाली जाती है, NAV होता क्या है ये समझ में आ गया बच्चों?
Yes sir.
चलिए बी क्विक बी। तो this was the a bit childish explanation of NOV, NAV, sorry. Let me tell you an advanced version of this. तो आपको एक कॉन्सेप्ट क्लैरिफायर के नाम पे स्क्रीन पे कुछ कंटेंट नजर आ रहा होगा, इजंट it?
Yes sir.
ये है बच्चों एक MUTUAL FUND हाउस की बैलेंस शीट। अब आप कहेंगे सर अकाउंटेंसी में तो हम असेट्स को इधर राइट में और लाइबिलिटी को लेफ्ट में रखे थे, कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई फर्क नहीं पड़ता। ये आपको NAV समझाने के लिए मैंने यूज करना है। शेयर्स में 345 करोड़ का इन्वेस्टमेंट है बच्चों, डिबेंचर्स में 23 करोड़ का, मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट में 12 करोड़। सर ये क्या होते हैं? ये ऐसे होते हैं जो शॉर्ट टर्म में आपको पैसा दे जाएँगे, बट शेयर्स बिकने में तो थोड़ा टाइम लग सकता है। Money market instruments are short term investments. Many cases में इनका जो टेन्योर होता है ये 90 डेज से 365 दिन के अंदर का होता है बच्चों। ओके, तो शेयर में तो हो सकता है कि आपको ग्रोथ दो साल के बाद अच्छी नजर आए, मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट पांच सात परसेंट आठ परसेंट की ग्रोथ लगभग शॉर्ट टर्म में दे जाते हैं। तो these are practically your assets. ये क्या है सर? 2.3, ये 2.3 आपकी अक्रूड इनकम है। सर ये क्या होती है? मैं एक investor हूं और आप सबने मेरा पैसा MUTUAL FUND में इन्वेस्ट किया हुआ है। कहां का इन्वेस्ट किया है? शेयर्स में इन्वेस्ट किया है, डिबेंचर्स में इन्वेस्ट किया है, मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट्स में इन्वेस्ट किया है। ये मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट्स का मैं एक एग्जांपल लिख देता हूं। बच्चों ये शब्द सुना है आपने आज से पहले? टी बिल्स। टी बिल्स किसी ने सुना है बच्चों? सुना है तो हाँ बोलिए, नहीं सुना तो ना बोलिए, बोलना।
Yes sir.
T bills होते क्या है? जब गवर्नमेंट को पैसे की जरूरत होती है तो हम उन्हें पैसा देते हैं। एक तरह का बॉन्ड जो होता है वो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट होता है। अगर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया दस दस हजार के बॉन्ड हमें बेचे तो इसका मतलब पैसा दो चार साल के बाद ही वापसी आना है, अभी नहीं आना। बट टी बिल्स में एज I said children आपको पैसा एक साल के अंदर वापस आ जाता है। कुछ में लेस देन 90 डेज भी होता है और कुछ में सिक्स मंथ्स, कुछ में तीन सौ पैंसठ दिन तक भी चला जाता है। अक्रूड इनकम क्या है? मैंने बताया आपको कि मैं investor हूं और आपने मेरा पैसा कहीं पे कंपनी में शेयर्स में लगवा दिया, तो उस कंपनी ने बच्चों जब डिविडेंड दिया शेयर्स पे और इंटरेस्ट दिया डिबेंचर्स पे, क्या एज अ फंड मैनेजर आप खा जाएंगे पूरा पैसा? Answer children,
No.
not at all, not at all. आप मेरे को पास ऑन कर देंगे, ठीक है। 300 करोड़ यूनिट्स थी, जैसे हमारे एग्जाम्पल में साढ़े चार लाख थी। 85.7 के प्रॉफिट्स और गेन्स इस MUTUAL FUND house के पास पड़े हुए हैं। Accrued that is outstanding expenses हैं डेढ़ करोड़ रुपए के। तो पूरी की पूरी असेट्स में चिल्ड्रन हम माइनस कर देते हैं what is called as अपने खर्चे और डिवाइड कर देते हैं नंबर ऑफ यूनिट से। तो एग्जैक्टली यहां पे फॉर्मूला कुछ ऐसा होता है, market value of investments plus जो पैसा मिलना है प्लस इनकम प्लस जो आपके पास और असेट्स है माइनस जो आपके खर्चे या जो आपने लाइबिलिटीज पे करनी है डिवाइडेड बाय यूनिट्स। हमने यहाँ पे क्या किया था, हमने 54 लाख रुपए की सारी असेट्स ले ली, उसमें से खर्चे माइनस कर दिए। तो ये एक नैरो अप्रोच थी। रियलिटी में चिल्ड्रन, रियलिटी में ये जो कैलकुलेशन होता है ये थोड़ा बड़ा कैलकुलेशन होता है। Just let me switch over the screen, तो I let you know कि इस बड़े कैलकुलेशन में सारी चीजें आ जाती हैं। तो नैरो अप्रोच में बस आपको as a student of financial literacy इतना ही समझना है कि सारी असेट्स को टोटल करिए, उसमें से अपने खर्चे और जिम्मेदारियां माइनस कर दीजिए। तो I am putting the formula है children, it is all assets minus expenses and liabilities payable divided by number of units. आपको पता लग जाएगा आपकी जायदाद की हैसियत क्या है। समझ में आ गया बच्चों what is net asset value?
Yes.
पक्का? चलिए, तो यहाँ पे एक एग्जाम्पल के नीचे एक पैराग्राफ लिखा हुआ है, मैं इस पैराग्राफ को आपको समझाता हूँ। यहाँ पे लिखा है कि स्कीम ने 30 करोड़ यूनिट्स 10-10 रुपए वाली पब्लिक को बेची। तो what is 30 crore units into rupee 10 children? 300 crore. NFO के टाइम पे, एनएफओ क्या होता है? जैसे शेयर्स कंपनी बेचती है तो आईपीओ लॉन्च करती है, जिसे आप इनिशियल पब्लिक ऑफर बोलते हैं बच्चों। तो जब म्यूचुअल फंड स्कीम लॉन्च होती है तो हम इसे what is called as IPO ना बोल के बच्चों एनएफओ बोलते हैं, न्यू फंड ऑफर। तो 300 करोड़ रुपए कंपनी ने कलेक्ट किया, जैसे मेरे एग्जाम्पल में 45 लाख रुपए था, 45 लाख नजर आ रहा है हमारे एग्जाम्पल में बच्चों।
Yes.
तो वहाँ का 45 लाख, यहाँ 300 करोड़ है। उसके बाद इनकी असेट्स टोटल हो गई 385.7 करोड़ की। सर ये कैसे हो गई? 300 करोड़ में गेन्स ऐड हुए हैं और expenses and liabilities payable less हो चुके हैं। तो आपका इस समय बाजार का भाव, मार्केट में हैसियत 385.7 करोड़ की है चिल्ड्रन, जिसमें 30 करोड़ यूनिट्स हैं टोटल। तो एक यूनिट की वैल्यू बारह रुपए छियासी पैसे हो गई। तो if we divide 385.77 by 30 crore children, तो ये 12.859 आता है, जिसका अप्रोक्सीमेशन 12.856 है। तो अगर किसी इंसान ने 10 रुपए लगाए और आज ये बारह रुपए 86 पैसा हो गया, तो आपका पर यूनिट प्रॉफिट कितना है चिल्ड्रन? आंसर चिल्ड्रन, एक यूनिट पे प्रॉफिट कितना है चिल्ड्रन?
Two point eight six.
2.86। 2.86 का प्रॉफिट 10 रुपए लगाकर works out to be approximately 28.56 या 57%। समझ में आई बात?
Yes.
पक्का? NAV का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया? शाहू जी, अमन जी, आदित्य जी, आर्य जी समझ गए?
Yes.
चलो,
Yes, sir.
What does upward and downward movement in NAV indicates? Upward movement indicates की गेन है बच्चों, और downward movement indicates that it is a loss. तो जब भी मंदिर जाएँगे भगवान से प्रार्थना करेंगे कि NAV बढ़े या घटे बच्चों, बताइए।
Answer children, what prayer we'll offer? My NAV should go up और go down?
Go up.
जवाब, एनिमीज की NAV घट जाए और फ्रेंड्स की NAV बढ़ जाए। चलिए, चार्जेस फॉर MUTUAL FUND। बच्चों जो फंड मैनेजर है क्या वो भंडारे में खाना खाएगा? Answer children,
No, sir.
no. So when you invest hundred rupees in a MUTUAL FUND, या चलिए थाउजेंड बोल देते हैं, लेट अस से दो रुपए फंड हाउस में चला गया, नाइन्टी एट रुपी आपका मार्केट में इन्वेस्ट हो गया। इसे बोलते हैं एलोकेशन। क्या बोलते हैं बच्चों?
Allocation.
Nine ninety eight हो।
This is known as entry load. What do we call this as children? Entry load. जब आप अपना MUTUAL FUND का यूनिट रिडीम कराते हैं, मतलब एनकैश करते हैं, मतलब you want the money back, आपको पैसे अपने वापस चाहिए। और मान लीजिए आपने एक हजार रुपए जो लगाया था वो बारह सौ रुपए हो गया। अब अगेन चिल्ड्रन बारह सौ रुपए में लेट अस से तीन रुपए फंड मैनेजर अपने खर्चे के लिए रख लेगा और इलेवन नाइनटी सेवन आपको पे ऑफ हो जाएगा। तो ये तीन रुपए is known as what is titled as बच्चों एग्जिट लोड। जनरली कुछ स्कीम्स में छह महीने के बाद एग्जिट लोड खत्म हो जाता है। आप पैसा लगाइए, छह महीने बाद अगर आप अपने पैसे वापस लेते हैं तो जो मार्केट की NAV होगी आपको वही मिल जाएगी, कुछ कटे पटेगा नहीं। कुछ स्कीम्स में ये लोड एक साल और कुछ में तीन साल बाद खत्म होता है। कुछ स्कीम्स ऐसी भी होती हैं जहाँ पे एग्जिट लोड कुछ भी नहीं होता, जो NAV होगी आपको वही मिल जाएगी। अब क्वेश्चन ये उठता है, सर ये फंड हाउस फिर चलेगा कैसे? ऑब्वियसली बात है कैसे चलेगा। During the period of investment जो भी मार्केट थोड़ा सा बढ़ता था और घटता था चिल्ड्रन, उसी कमाई में से ये लोग अपना पैसा निकाल लेते थे। आप जब अपना पैसा वापस मांगने जाओगे तो जो NAV होगी उसी पे आपको पैसा दे देंगे ये लोग। तो एंट्री लोड अब इंडिया में मैक्सिमम स्कीम्स में खत्म हो चुका है, एग्जिट लोड आज भी कुछ स्कीम्स में चलता है। तो what I am saying is this कि जब आपने एक MUTUAL FUND house सेटअप किया और आपने MUTUAL FUND house मान लीजिए बच्चों फिफ्टींथ अप्रैल 2023 को सेटअप किया और पहली स्कीम आपकी फिफ्टींथ जुलाई 23 को लॉन्च होती है एक हजार करोड़ रुपए के साथ।
चल रही थी स्कीम, बहुत बढ़िया चल रही थी। पहली बार टेंथ जनवरी ट्वेंटी सिक्स को किसी ने अपने पैसे वापस मांगे, तो आपने कहा दो तीन साल हो चुके हैं, क्या काटना पैसा। तो ड्यूरिंग दिस सेशन आपका जो असेट्स अंडर मैनेजमेंट था, मान लीजिए वो हजार करोड़ से बढ़ के बच्चों हो जाता है चार हजार करोड़, और लगभग सवा प्रतिशत Expense Ratio आपको अलाउड था, आपने खर्च किया। आपने कहा भाई मार्केट में अच्छा नाम कमाना है तो पब्लिक का पैसा NAV पे वापस कर दो, कुछ काटो पीटो मत, क्योंकि बीच में जब बाजार ऊपर नीचे जा रहा था बेच बाच के हम कमा लेते थे। ओके, तो इन that case आपने डिसाइड किया कि जब लोग इन्वेस्ट करने आएँगे थोड़ा सा पैसा उनका काटेंगे, बाकी मार्केट में लगा देंगे। बट जब वो वापस लेने आएँगे एक साल के बाद, अगर कोई वापस लेने आता है पैसा तो हम कुछ नहीं काटेंगे। एक साल के अंदर अगर कोई पैसा लेने आता है तो हम उसको बोलेंगे कि भाई आपका एक प्रतिशत पैसा कट के वापस होगा, and this is known as exit load. तो ये आपको म्यूचुअल फंड हाउस स्टार्टिंग में ही बता देगा कि हमारा एंट्री लोड कितना है, एग्जिट लोड कितना है। ओके, चेंज नहीं कर सकते बीच में, अलाउड ही नहीं है। और जब भी थोड़ा बहुत नाटक करेंगे आप SEBI को रिपोर्ट करिए, SEBI इनकी बैंड बजाएगा और आपकी स्कीम को किसी दूसरे फंड हाउस को चलाने के लिए दे देगा। Just like that, if your school is unable to do well, you complain to the Ministry of Human Resource Education and your respective board. That board will give the authority of your institution to some other trust to run the activities of education. तो समझ में आ गए बच्चों चार्जेस कौन से होते हैं? पैसा लगाते समय जो कटे पिटे वो एंट्री लोड, मैक्सिमम स्कीम्स में इंडिया में अब नहीं होता ये। और जब अपना पैसा वापस लेने जाएँगे तीन साल के बाद अगर ले रहे हैं तो किसी स्कीम में एग्जिट लोड नहीं है, उससे पहले ले रहे हैं तो कुछ स्कीम्स कहती हैं छह महीने के अंदर पैसा अगर वापस मांगे तो हम थोड़ा सा काट लेंगे। जस्ट लाइक बैंक एफडी, आपने बैंक की चार साल की एफडी कराई और आप दो महीने बाद ही मुंह उठा के पैसा लेने चले गए तो बैंक थोड़ा सा इंटरेस्ट काट लेता है आपका, ओके, क्योंकि आपने थोड़ा सा उनको परेशान भी किया है। या ऐसे बोलें, आपने अगर पांच साल की बैंक में एफडी कराई तो बैंक जानता है कि आप पैसा पांच साल बाद ही लेने आओगे, तो बैंक ने ये मनी किसी को लेंड कर दिया था, बट बैंक को क्या पता था कि आप दो महीने बाद ही चले आएँगे। बेचारा बैंक किसी दूसरे से उधार लेके आपको देगा। तो इस डिस्कम्फर्ट के लिए they deduct some interest. Update this example चलो। Children, this is the screen in front of you. It is HSBC large cap fund, ठीक है। It is invested here, written 2000 rupee. दस पैसा स्टैम्प ड्यूटी बस कटी है, बाकी पूरा का पूरा पैसा इन्वेस्ट हो गया। तो जितना मैंने दिया उतना पूरा इन्वेस्ट हो गया। क्या कुछ कटा पिटा है बच्चों? Children, is any money is deducted? I invested 2000 rupee. क्या ऐसा हुआ that they have invested only 1990 rupees? Is it so?
No sir.
No.
No.
तो whatsoever I gave them they invested it in full. तो क्या इस स्कीम में कोई एंट्री लोड जैसी चीज आपको नजर आ रही है?
No sir.
No, not at all.
No sir.
So that's why I said children, अब इंडिया में किसी भी स्कीम में लगभग एंट्री लोड नहीं होता। एग्जिट लोड की कहानी बस वही है, जैसे आप बैंक की एफडी टाइम से पहले अगर तोड़वाते हैं, कैश करवाते हैं, तो बैंक डिस्कम्फर्ट के लिए आपका कुछ इंटरेस्ट काट लेगा। मान लीजिए आपने सात परसेंट इंटरेस्ट की एफडी कराई चार साल की, और आप डेढ़ साल बाद ही पैसा लेने पहुँच गए, तो बैंक कह रहा है हम आपको छह परसेंट के हिसाब से पेमेंट करेंगे, सेवन के हिसाब से नहीं करेंगे। ओके, तो जल्दी से इसको लिख लीजिए चलो, जैसे ही कंप्लीट हो जाए पुट your hands up. चलिए तो बच्चों इसको ठीक कर लीजिएगा, मैंने गलती से 98 लिख दिया था, 998 कर दीजिए। चलिए, सो कहानी समझ में आ गई, NAV क्या होती है और एंट्री एग्जिट लोड क्या होता है। These are the charges basically. तो बच्चों अलग-अलग तरह के MUTUAL FUNDS अलग-अलग लोगों के लिए बनी है। Mister Money, Miss Asha, Mister Raghu, Mister Anuj, ये चार लोग हैं हमारे एग्जाम्पल में जिनके पास अलग-अलग अमाउंट ऑफ मनी है। मिस्टर विज इनके एक इन्वेस्टमेंट एडवाइजर हैं, फंड मैनेजर नहीं, इन्वेस्टमेंट एडवाइजर। इनके पास एक लाख रुपए हैं और ये इन्वेस्ट करना चाहते हैं MUTUAL FUND में। मिस आशा के पास भी एक लाख रुपए हैं, बट ये इस बात से चिंतित हैं कि इन्हें लिक्विडिटी चाहिए, मतलब पैसा इनका झटपट वापस आ जाए। मिस्टर रघु चाहते हैं एक लाख रुपए इन्वेस्ट करना, बट इनको रेगुलर इनकम चाहिए। I repeat children, इनको रेगुलर इनकम चाहिए। और मिस्टर अनुज जो हैं ये कह रहे हैं कि भाई मेरे पास अभी तो बहुत ढेर सारे पैसे नहीं है, बट मैं स्मॉल अमाउंट रेगुलरली इन्वेस्ट कर सकता हूँ हर महीने में। मिस्टर विज कह रहे हैं what's the problem when I am here, थोड़ा ज्यादा समझना है तो सर का फाइनेंशियल लिटरेसी अटेंड कर लो, समझ में आ जाएगा। तो बच्चों इन चारों लोगों में इनके पास एक लाख, इनके पास एक लाख, इनके पास एक लाख है। ये इन्वेस्ट तो करना चाहते हैं, बट इनको क्या चाहिए, मनी जी को क्या चाहिए बच्चों, किस चीज को लेकर ये चिंतित हैं? Safety. Asha aunty liquidity, Raghu uncle regular income, और इस बेचारे के पास एक लाख तो नहीं है, बट ये स्मॉल इन्वेस्टमेंट करना चाहता है। सुनाई पड़ी बात बच्चों, सुनाई पड़ गई बात?
Yes.
चलिए, तो अब यहाँ पे अलग-अलग तरह के MUTUAL FUNDS हैं चल रहे हैं। There is an equity mutual fund which invests only in shares. मैं तो इसी में इन्वेस्ट करता हूँ। रिस्क बहुत ज्यादा होता है children, but again as I said, risk होगा तभी रिटर्न्स होंगे। डेट फंड्स ये ऐसे होते हैं बच्चों which invests only in debentures only in debentures and bonds. ये और किसी में पैसा लगाते ही नहीं है। Again children, here the risk is comparatively very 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 less और ऑब्वियस सी बात है रिटर्न्स भी कम होते हैं। बैलेंस फंड, ये कुछ पैसा इक्विटी दैट इज शेयर्स में लगाते हैं बच्चों और कुछ पैसा डिबेंचर्स दैट इज बॉन्ड्स में लगाते हैं। तो यहाँ पे रिस्क मॉडरेट है, बहुत ज्यादा नहीं होता है। Tax saving funds income tax के सेक्शन 80 सी में आते हैं। आप यहाँ पे मैक्सिमम डेढ़ लाख रुपए ही इन्वेस्ट कर सकते हैं बच्चों, इससे ऊपर नहीं इन्वेस्ट कर सकते। इस डेढ़ लाख पे जो इनकम होगी वो टैक्सेबल होगी, बट ये डेढ़ लाख रुपए टैक्सेबल नहीं होगा। मतलब मिस्टर एक्स ने 25 लाख रुपए कमाए, जिसमें से 1.5 लाख टैक्स सेविंग फंड में इन्वेस्ट कर दिया, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया साढ़े तेईस लाख रुपए पे इनसे कहेगी हमको टैक्स पे करिए, बट डेढ़ लाख पे जो इनकम आएगी बच्चों कल को, उस पे टैक्स लगेगा। समझ में आ गए चार तरह के MUTUAL FUNDS आपको बच्चों? चार तरह के MUTUAL FUND समझ में आ गए?
Yes.
पक्का? चलिए, ओपन एंडेड फंड क्या होते हैं? जब मर्जी इन्वेस्ट करें, जब मर्जी अपना पैसा वापस ले लें, कोई सो कॉल्ड रेस्ट्रिक्शन नहीं है कि इसी डेट को इन्वेस्ट करना है और इसी डेट को पैसा वापस मिलेगा। When you feel like invest, when you feel like come out. Close ended, fixed dates पे ही बच्चों इन्वेस्टमेंट होता है। ये नहीं जब मन किया पैसा लगा दिया, जब मन किया निकाल लिया, ऐसा कुछ नहीं होता है। ओके, मान लीजिए जुलाई 1 टू 6 के अंदर इस फंड को आपको दिया गया, आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, और अगर पुराने इन्वेस्टर्स हैं इसी डेट पे अपना पैसा वापस लेते हैं। तो क्लोज एंडेड में प्रॉब्लम सबसे बड़ा एक ही है, that is children problem of what? Liquidity. I repeat children, problem of liquidity. जल्दी आपका पैसा वापस नहीं आएगा, फिक्स्ड डेट पे ही आएगा। मान लीजिए अगली डेट है लेट अस से अप्रैल 2024, फोर्थ से नाइन्थ, इस डेट पे फिर ये फंड ओपन हुआ, तो इसी डेट पे नए इन्वेस्टर्स आएँगे पैसा लगाने, इसी डेट पे पुराने लोग निकाल सकते हैं, बीच में जब आपका मन तब नहीं निकाल सकते। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा, अगर आपको बहुत लॉन्ग टर्म पैसे की जरूरत नहीं है तो you can go for close ended, else go for open ended. Sir growth में कोई फर्क है? नहीं, प्रैक्टिकली ग्रोथ में कोई फर्क नहीं होता है। हाँ, ओपन एंडेड की जो NAV होती है बच्चों, वो डेली बेसिस पे न्यूज़पेपर में छपती है, इसकी NAV डेली बेसिस पे नहीं छपती। क्यों? कोई मतलब ही नहीं रहता इसका। जब आपको पैसा लगाना है तब आपको NAV ध्यान देनी है, जब पैसा निकालना है तब NAV देनी है, तो डेली डेट पे NAV नहीं छपती यहाँ पे।
ये जितने आपने पीछे एग्जाम्पल देखे इक्विटी, डेट, बैलेंस्ड, और यहाँ पे जो देखा क्लोज और ओपन, तो जो क्लोज और ओपन है चिल्ड्रन, आई रिपीट, क्लोज और ओपन, ये बेसिकली डिपेंड करेगा डेट के ऊपर। I repeat, किसके ऊपर? डेट के ऊपर। एंड चिल्ड्रन, ये जो इक्विटी, डेट, बैलेंस्ड ये है, ये डिपेंड करता है कहाँ पे पैसा लगा है। समझ में आ गया? तो equity, debt, balanced is where money is invested, okay, and open and close date के हिसाब से। समझ गए चिल्ड्रन? समझ गए चिल्ड्रन? अंडरस्टूड?
Yes sir.
चलिए, ग्रोथ प्लान्स क्या होते हैं? ये आपको रेगुलर इनकम नहीं देते। I repeat, ये आपको रेगुलर इनकम नहीं देते हैं। अगर आपने फाइव इयर्स के लिए इन्वेस्ट किया है तो ये इनकम इकट्ठी करते जाएँगे और फाइव इयर्स के बाद आपको दे देंगे। डिविडेंड प्लान जो होता है ये आपको रेगुलर इनकम देता है बच्चों। तो those who are invested in regular income they should go for dividend plan. कौन था यहाँ पे रेगुलर इनकम में इन्वेस्टेड, इंटरेस्टेड? रघु। तो रघु को चाहिए डिविडेंड प्लान, मिस्टर मनी को चाहिए डेट फंड, क्योंकि ये सेफ्टी में इंटरेस्टेड है। लिक्विडिटी की बात करें तो इन्हें चाहिए बच्चों ओपन एंडेड, और ये थोड़ा थोड़ा पैसा हर महीने लगा पाएँगे, तो इन्हें चाहिए एसआईपी। अब ये एसआईपी क्या होता है, ये अगले लेक्चर की टॉक है हमारी। तो बच्चों इतने MUTUAL FUND समझ में आ गए आपको?
Yes sir.
चलिए, तो नेक्स्ट लेक्चर थोड़ा बड़ा होने वाला है, थोड़ा अच्छा होने वाला है। हम एसडब्ल्यूपी और एसआईपी के ऊपर इसको पूरा फोकस करेंगे। और ये जो मैं आपको अपना स्टेटमेंट वगैरह भी दिखा रहा था, ये एसआईपी का ही स्टेटमेंट है। कुछ लोग कहते हैं MUTUAL FUND बेकार है, एसआईपी अच्छा है। कुछ कहते हैं एसआईपी अच्छा है, MUTUAL FUND बेकार है। मेरे को हँसी आ जाती है बातें सुन के। कह रहे हैं कि गंगा जी में मत नहाओ, बकेट में पानी भर के घर पे ले आओ, वो अच्छा है। एक ही बात है भाई, सिर्फ रिस्क थोड़ा सा चेंज हो जाता है। खैर, we'll talk on this in the next lecture. कोई क्वेरी है तो प्लीज आस्क चिल्ड्रन।